जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। Boeing ने सबकी रेल बना डाली, MRFA Deal.
तो चलिए दोस्तों, एक बड़ी डील हुई है, देखते हैं। आशा करेंगे दोस्तों वीडियो पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किया तो साथ में सब्सक्राइब भी कर दीजिए।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी हथियार निर्माता कंपनी Boeing पागल हो चुकी है। इन्होंने भारत को ऐसे ऐसे ऑफर दे डाले हैं जिन्होंने पूरे हथियार मार्केट में आग लगा कर रख दी है। और जो ऑफर इन्होंने आज दिए हैं ना, उससे एक बात तो तय हो गई है कि Boeing भारत की जो MRFA Deal है, जिसके तहत भारत कम से कम 114 लड़ाकू विमान खरीदने वाला है, उस डील के लिए Boeing ऑल आउट जा रही है। यहाँ तक कि अमेरिका की ही एक और कंपनी है लॉकहीड मार्टिन, जो दुनिया की सबसे बड़ी हथियार बनाने वाली कंपनी है, वो भी सो रही है, सुस्ता रही है। वहीं दूसरी तरफ राफेल बनाने वाली कंपनी है दसोल्ट, जो एक फ्रेंच कंपनी है, उसकी चाल भी कछुए वाली है, यानी कि बहुत ही धीमे से वो इस डील को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन Boeing ये तो ऑल आउट जा चुकी है, भारत को ऐसे ऐसे ऑप्शन दे दिए हैं जिसने सबका दिमाग घुमा कर रख दिया है। और ये भारत के लिए बहुत शानदार खबर है। भले ही भारत Boeing के लड़ाकू विमान खरीदे या ना खरीदे, लेकिन एक बात तय है कि Boeing के ऑफर से भारत का बम्पर फायदा होगा। वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि Boeing के ऑफर को टक्कर देने के लिए चाहे अमेरिका की कंपनी लॉकहीड मार्टिन हो, चाहे फ्रांस की कंपनी डसोल्ट हो जो कि राफेल लड़ाकू विमान बनाती है, या फिर रूस की कंपनी सुखोई हो जो कि एस यू थर्टी फाइव बनाती है, अब इन्हें अगर भारत को ये लड़ाकू विमान अपने बेचने हैं ना, इन्हें अब Boeing से बेहतर ऑफर भारत को देना होगा। और यहाँ तक कि जो कीमतें हैं इनके लड़ाकू विमानों की, जो आसमान छू रही है, खासकर कि राफेल की, इन्हें भी जमीन पर लाना होगा। यानी कि देखा जाए तो Boeing का ये ऑफर भारत के लिए बहुत बड़ा फायदे का सौदा है, क्योंकि इसने कंपटीशन को हीटअप कर दिया है और कंपटीशन हमेशा ग्राहक के हित में होता है और यहाँ पर खरीदार भारत है। यानी कि Boeing का ऑफर हर हालत में भारत के लिए मुनाफे का सौदा है। लेकिन Boeing ने ऑफर क्या दिया है? तो सबसे पहले Boeing ने कहा है कि जो हमारा एफ फिफ्टीन ई एक्स लड़ाकू विमान है, जिसे कि दुनिया में one of the best fighter jet माना जाता है, इसी लड़ाकू विमान का एक नया मॉडल आ चुका है जिसे कहा जा रहा है एफ फिफ्टीन ई एक्स, और इसे अभी तक अमेरिकी सेना में भी शामिल नहीं किया गया है और ये पूरी तरीके से एक नया फाइटर जेट है और इस लड़ाकू विमान को अमेरिकी सेना बहुत ही बड़े लेवल पर अपनी वायुसेना में शामिल करेगी। Boeing ने कहा है कि ये सेम लड़ाकू विमान भारत के हिसाब से मॉडिफाई करके हम भारत को ऑफर करने को तैयार हैं। इतना ही नहीं, इस लड़ाकू विमान के साथ जितने भी स्टेट ऑफ द आर्ट मिसाइलें हैं, जितने भी वेपन सिस्टम हैं, वो भी हम आपको ऑफर करेंगे, वो भी सेम वही जो अमेरिकी सेना को हम देने वाले हैं। इतना ही नहीं, आगे इन्होंने एक और धमाका ये कर दिया कि चाहे आप हमारा एफ फिफ्टीन ई एक्स ले लीजिए या फिर F A eighteen super Hornet ले लीजिए, कोई भी लड़ाकू विमान लीजिए, हम आपको अमेरिका के वन ऑफ द बेस्ट जो मिसाइलें हैं, जो अमेरिकी वायुसेना इस्तेमाल करती हैं, वो तो देंगे ही देंगे। साथ ही अगर भारत कहेगा तो भारत की जो मिसाइलें हैं, जो स्वदेशी मिसाइलें हैं, वो भी हम लगाने को तैयार हैं। हम ऐसे मॉडिफिकेशन कर देंगे कि भारत की जो अस्त्रा मिसाइलें हैं, इसके अलावा जो भारत की smart anti air field missile है जो हाल ही में आई है, उसे भी इंटीग्रेट कर दिया जाएगा। इसके अलावा भारत की जितनी भी air to air, air to ground मिसाइलें हैं, सब की सब लगाई जा सकेंगी एफ फिफ्टीन ई एक्स या फिर एफ एटीन सुपर हॉर्नेट में। साथ ही ये भी कहा गया है कि जितने भी लड़ाकू विमान इस पूरी प्रक्रिया में शामिल है, चाहे वह फ्रांस का राफेल हो या फिर रूस का सुखोई एस यू थर्टी फाइव हो या फिर अमेरिका का ही एक और लड़ाकू विमान है लॉकहीड मार्टिन एफ ट्वेंटी वन, इन तमाम लड़ाकू विमानों में जो हमारे यानी कि Boeing के लड़ाकू विमान है यानी कि एफ एटीन सुपर हॉर्नेट और एफ फिफ्टीन ई एक्स, ये लड़ाकू विमान काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव प्राइस पर आएंगे, यानी कि इनकी कीमतें बहुत ही ज़्यादा कम होने वाली है। और ये भी कहा गया है कि ये लड़ाकू विमान सबसे ज़्यादा रिलायबल हैं, क्योंकि ये दोनों ही लड़ाकू विमान पिछले 20 सालों से भी ज़्यादा लंबे वक्त से अमेरिकी नौसेना और वायुसेना में सर्विस दे रहे हैं और अब हमने इन्हें इस लेवल पर अपग्रेड कर दिया है कि अमेरिका की सेनाएं आने वाले कम से कम 35 सालों तक इन दोनों लड़ाकू विमानों को इस्तेमाल करने वाली हैं। इसी वजह से ये ट्राइंड और टेस्टेड और जितने भी युद्ध हुए हैं यानी कि बैटल टेस्टेड लड़ाकू विमान हैं, इसीलिए आप इन्हें खरीद सकते हैं। लेकिन आपको बता दूं, Boeing यहीं पर नहीं रुकने वाला। आने वाले समय में भारत को ललचाने के लिए ये और बड़ा ऑफर दे सकते हैं, यानी कि भारत में मैन्युफैक्चरिंग का, वो भी टेक्नोलॉजी के साथ, यानी कि जो बाकी के कंपटीटर हैं यानी कि राफेल, सुखोई 35 या अमेरिका का ही एफ ट्वेंटी वन, इन सब की लंका लगने वाली है। और इस सब में सबसे बड़ा विजेता होगा भारत, क्योंकि Boeing को टक्कर देने के लिए इन्हें भी अपने लड़ाकू विमानों की कीमतें गिरानी पड़ेगी, भारत को बेहतर ऑफर देना पड़ेगा, जिससे कि भारत के मजे ही मजे।
थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। भाई ऑफर तो बहुत बड़ी है, जबरदस्त ऑफर है और एक्सेप्ट करनी ही चाहिए।
हाँ, Boeing की। हम्म, और तभी कंपटीशन मतलब,
मैं ये मानता हूँ, देखो भाई ये हमारी मा-, अहम मानते हैं, फिर बात तो भाई हमारे से भी बहुत बुद्धिशाली लोग डिफेंस सेक्टर में बैठे हुए, कॉल उसका है, सरकार का है, उसको जो ठीक लगे वही करेंगे, हमारे कहने से इतना फर्क नहीं पड़ता है।
हम्म,
लेकिन डील अच्छी है ये हम जरूर कह सकते हैं। और दूसरी बात है, देखो भाई कंपटीशन होना ही चाहिए।
हाँ, वो हेल्दी होता है मतलब।
कभी भी एक कंपनी मार्केट में दोस्तों होगी ना, फिर उसकी ही मोनो, मोनोपोली होगी तो ठीक है, फिर हमें वही उसके पास से ही वो जो भी देंगे ना वो हमें लेना पड़ेगा, वो हमें खरीदनी पड़ेगी।
हम्म, हाँ, जो भी वो प्राइस रखेगी हमें एक्सेप्ट करना होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये कंपटीशन, कंपटीशन होनी चाहिए, तो उसमें ग्राहक का बहुत फायदा होता है।
हम्म। हम्म।
तो यही बात थी इस वीडियो में। बाकी दोस्तों आपकी क्या राय है comment में लिखकर जरूर बता दीजिए। फिलहाल दोस्तों आपसे विदाई ले रहे हैं, मिलेंगे और।